Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe.
Toronto में दहशतगर्द हमला करने वाली दाइश की मुबैना दहशतगर्द का पैरोल से इनकार, दोबारा हमले की धमकी दे दी। ब्राम्पटन में एक पार्टी में शिरकत करने वाले 200 अफराद को डग फोर्ड ने अहमक करार दे दिया। कहते हैं कि इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की ज़रूरत है। डब्ल्यू ई चैरिटी तनाज़ा, Canadian वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो और इनकी chief of staff E charity से मुतालिक गवाही देंगे। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में एक बार फिर तेज़ी, मुतासर होने वाले अफराद की तादाद एक लाख चौदह हज़ार पाँच सौ सत्तानवे हो गई। अमरीका ने मेंग वानझू के मामले को एक संगीन सियासी मामला बना दिया। चीनी वजारत ख़ारजा का कहना है कि इस वाक़े से चीन कनाडा ताल्लुकात को नुकसान पहुंचाया गया। ट्रंप के साथ सफ़र करने वाले नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र कोरोना का शिकार। ट्रंप के साथ दो हफ्ते कबल मियामी का सफ़र किया था। अमरीका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि इनका मुल्क वैक्सीन तैयार करके कोरोना वायरस को हरा देगा। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद एक करोड़ छियासठ लाख सैंतालीस हज़ार तक जा पहुंची, जबकि इस मूजी वायरस से हलाकतें छः लाख सत्तावन हज़ार हो गईं। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। दाइश से मुतासर होकर टोरंटो Canadian tyre store पर हमला करने वाली खातून ने धमकी दी है कि वो एक और दहशतगर्द हमला करेगी। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। टोरंटो में हमला करने वाली दाइश की मुबैना एहलकार ने एक बार फिर हमले की धमकी देते हुए पैरोल से इनकार कर दिया। दाइश से मुतासर होकर टोरंटो Canadian tyre store पर हमला करने वाली खातून ने धमकी दी है कि वो एक और दहशतगर्द हमला करेगी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक रिहाब दुकमोश की जानिब से पैरोल ऑफिसर को लिखे गए नोट में कहा गया है कि अगर मुझे रिहा किया गया तो मैं दोबारा दहशतगर्द हमला करूंगी। अपनी हुकूमत को बता दो कि मुझे वापस मेरे मुल्क शाम भेजे। पैरोल बोर्ड ऑफ कनाडा के एक फैसले के मुताबिक रिहाब ऐसा मुतअद्दिद बार कर चुकी है। फैसले में कहा गया है कि किसी दहशतगर्द तंजीम से आपकी वाबस्तगी और दहशतगर्द हमले के इशारे देने के बाद पैरोल की इजाज़त देना नामुनासिब होगा। पैरोल बोर्ड के फैसले ने इन खदशात की एक लंबी फहरिस्त तैयार की है, जिसमें बहुत से अफराद ने मुबैना तौर पर दाइश के लिए हिमायत जारी रखी हुई है और पता चला था कि इनकी रिहाई मुआशरे के लिए ख़तरा बन सकती है। चौंतीस साल डेंटल नर्स दुकमोश को चौदह फरवरी दो हज़ार उन्नीस में दहशतगर्दी में मुलव्विस होने और असला रखने के इल्ज़ाम में सज़ा सुनाई गई थी।
ऑन्टेरियो के प्रीमियर डग फोर्ड की जानिब से ब्राम्पटन में एक पार्टी में 200 अफराद की शिरकत पर अफसोस का इजहार किया गया है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। ऑन्टेरियो के प्रीमियर डग फोर्ड की जानिब से ब्राम्पटन में एक पार्टी में 200 अफराद की शिरकत पर अफसोस का इजहार किया गया है, जबकि इन्हें लापरवाह करार दिया है। उनका कहना था कि इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की ज़रूरत है। सेहत की देखभाल करने वाले कारकुनान ने हमारी हिफाजत के लिए चौबीस घंटे काम किया।
It's about our personal triumph in the face of
आपके pass police की हिफाजत है, हंगामी खिदमात हैं और आप अहमकाना हरकत करके समझते हैं कि कुछ नहीं होगा। घर के मालिक पर इमरजेंसी और शहरी तहफ़्फ़ुज़ एक्ट के तहत इल्ज़ाम आयद किया गया है। अगर जुर्म साबित होता है तो इस पर सात सौ पचास डॉलर से एक लाख डॉलर तक जुर्माना आयद किया जाएगा। डग फोर्ड ने वफाक और सूबाई हुकूमत की जानिब से ऑन्टेरियो की मुकामी हुकूमतों और ट्रांजिट सिस्टम की कोरोना वायरस के बाद बहाली के लिए चार बिलियन डॉलर्स की फंडिंग का ऐलान कर दिया। इस रकम की मदद से shelters, food bank, public health और ट्रांजिट system की बेहतरी के लिए काम किया जाएगा।
It's about our personal triumph.
मीडिया को ब्रीफिंग में वज़ीर आला का कहना था कि ऑन्टारियो के लिए ये एक बेहतरीन डील है। दो बिलियन डॉलर्स के करीब रकम पब्लिक ट्रांजिट के लिए मुख्तस की जा रही है और इस फंडिंग में वफाक और सूबाई हुकूमत यकसा अपना हिस्सा डालेगी। रकम का एक हिस्सा कोरोना वायरस की टेस्टिंग, कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग और डाटा मैनेजमेंट पर भी खर्च किया जाएगा। जस्टिन ट्रूडो और उनकी chief of staff W E charity contract देने में अपने किरदार से मुतालिक वजाहत के लिए जुमरात को हाउस ऑफ कॉमन्स की फाइनेंस कमेटी के सामने पेश होंगे। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो और इनकी chief of staff we charity से मुतालिक गवाही देंगे। जस्टिन ट्रूडो और इनकी chief of staff Katie Telford W E charity को 900 मिलियन डॉलर्स के प्रोजेक्ट का कॉन्ट्रैक्ट देने में अपने किरदार से मुतालिक वजाहत के लिए जुमरात को हाउस ऑफ कॉमन्स की फाइनेंस कमेटी के सामने पेश होंगे। कैनेडियन वज़ीर आज़म शाम तीन बजे से चार बजे तक कमेटी के सवालात के जवाब देंगे, जबकि उनकी chief of staff Katie Telford की समाअत चार बजकर पंद्रह मिनट से पाँच बजकर पंद्रह मिनट तक होगी। वाज़ेह रहे कि वफाकी हुकूमत की जानिब से डब्ल्यू ई चैरिटी को 900 मिलियन डॉलर्स का कॉन्ट्रैक्ट देने के मामले के बाद वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़जाना के मज़कूरा तंजीम से ताल्लुकात की खबरें मंजर आम पर आई थीं, जिसके बाद वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो, वज़ीर ख़जाना और वफाकी हुकूमत को शदीद तनकीद और दबाव का सामना है, जबकि एथिक्स कमिश्नर की जानिब से वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़जाना के खिलाफ तहकीकात का ऐलान किया गया है। जुलाई के आगाज़ में डब्ल्यू ई चैरिटी ने हुकूमती मुआहिदे से दस्तबरदारी का ऐलान किया था, जब हुकूमत को तनकीद का सामना करना पड़ा था, जबकि अपोजिशन जमातों ने कैनेडियन वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़जाना के इस्तीफ़े का मुतालबा भी किया था। कनाडा भर में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद आठ हज़ार नौ सौ एक तक जा पहुँची है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में एक बार फिर तेज़ी देखने में आ रही है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा में कोरोना वायरस से मुतासर होने वाले अफराद की तादाद एक लाख चौदह हज़ार पाँच सौ सत्तानवे हो गई है। मुल्क में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद आठ हज़ार नौ सौ एक तक जा पहुँची है। क्यूबेक सूबा कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासर हुआ है। सूबे भर में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद अट्ठावन हज़ार सात सौ अट्ठाईस हो गई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद पाँच हज़ार छः सौ सड़सठ तक जा पहुँची है।
An unprecedented global crisis is being shaped.
ऑन्टेरियो में कोरोना वायरस से अड़तीस हज़ार सात सौ निन्यानवे अफराद मुतासर हुए हैं, जबकि हलाक होने वाले अफराद की तादाद दो हज़ार सात सौ चौंसठ है।
Today, we're facing a new historic. And once again,
अल्बर्टा में कोरोना वायरस के फैलाव में इजाफा देखने में आ रहा है, जिस पर हुक्काम ने तशवीश का इजहार किया है, जबकि इस सिलसिले में हुकूमत की जानिब से अहम इकदाम किए जा रहे हैं। सूबे भर में दस हज़ार तीन सौ नब्बे अफराद कोरोना वायरस से मुतासर हुए हैं, जबकि एक सौ छियासी अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में तीन हज़ार पाँच सौ अफराद कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से हलाक होने वालों की तादाद एक सौ तिरानवे हो गई है। चीनी वजारत ख़ारजा की जानिब से कहा गया है कि हमें उम्मीद है कि कनाडा अमेरिका के सियासी मकासद को वाज़ेह तौर पर समझ सकेगा और मुनासिब अंदाज में मेंग वानझू के मामले से निपटेगा। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। चीनी वजारत ख़ारजा के तर्जुमान ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि कनाडा की अदालत के ज़रिए सामने आने वाले सबूतों से ये ज़ाहिर होता है कि मेंग वानझू के वाक़ये को अमेरिका ने कनाडा और अमेरिका के हवालगी के मुआहदे के ज़रिए चीनी हाईटेक कंपनियों, खासकर हुआवे कंपनी की हौसला शिकनी करने के लिए गलत अंदाज में इस्तेमाल किया और इस तमाम वाक़ये को एक संगीन सियासी मामला बनाया। उनका कहना था कि इस वाक़ये से चीन कनाडा ताल्लुकात को नुकसान पहुंचाया गया है। हमें उम्मीद है कि कनाडा अमेरिका के सियासी मकासद को वाज़ेह तौर पर समझ सकेगा और मुनासिब अंदाज में इस मामले से निपटेगा। अमरीकी सदर ट्रंप के national security adviser Robert O'Brien में कोरोना की तशखीस हुई है। उन्होंने ट्रंप के साथ दो हफ्ते कबल मियामी का सफ़र किया था। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के national security adviser corona virus का शिकार हो गए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अमरीकी सदर ट्रंप के national security adviser Robert O'Brien में कोरोना की तशखीस हुई है। उन्होंने ट्रंप के साथ दो हफ्ते कबल मियामी का सफ़र किया था। रॉबर्ट ओब्रायन कौमी सलामती के मुशीर गुज़िश्ता हफ्ते यूरोप के दौरे से वापस आए थे। वो कोरोना की तशखीस के बाद करंतना में चले गए हैं। वाज़ेह रहे कि अमेरिका में कोरोना से मुतासर अफराद की तादाद 40 लाख से तजावुज़ कर गई है। अमेरिका में कोरोना वायरस से एक लाख पचास हज़ार के करीब अमवात हो चुकी हैं। इधर अमरीकी रियासत फ्लोरिडा में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद न्यूयॉर्क से भी तजावुज़ कर गई है। याद रहे कि कोरोना ने दुनिया भर को अपनी लपेट में ले रखा है। वायरस से मुतासर अफराद की तादाद डेढ़ करोड़ से तजावुज़ कर चुकी है, जबकि मुतअद्दिद अफराद अपनी जान गंवा बैठे हैं। सदर ट्रंप ने मास्क पहनकर शुमाली कैरोलिना के शहर मॉरिसविल में दवा साज कंपनी का दौरा किया, जहां कोरोना वायरस के खिलाफ वैक्सीन तैयार की जा रही है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि इनका मुल्क वैक्सीन तैयार करके कोरोना वायरस को हरा देगा। सदर ट्रंप ने मास्क पहनकर शुमाली कैरोलिना के शहर मॉरिसविल में दवा साज कंपनी का दौरा किया, जहां कोरोना वायरस के खिलाफ वैक्सीन तैयार की जा रही है। इस मौके पर सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि वो अमरीकी साइंसी अज़मत यानी वैक्सीन के जरिए कोरोना वायरस को शिकस्त दे देंगे। अमरीकी हुकूमत की कोशिश है कि अगले बरस जनवरी तक वैक्सीन की तीस करोड़ खुराक तैयार कर ली जाए। दूसरी जानिब अमरीकी बायोटेक कंपनी मॉडर्ना का कहना है कि इन्हें अमरीकी हुकूमत की जानिब से इजाफी फंडिंग मौसूल हुई है, जिसकी बदौलत वो अपनी कोरोना वायरस से वैक्सीन की तैयारी का आखिरी मरहला जल्द मुकम्मल कर सकेंगे। मॉडर्ना को अप्रैल में अमरीकी फेडरल एजेंसी से चार सौ तिरासी मिलियन डॉलर की फंडिंग मौसूल हुई है। इस वक्त मॉडर्ना की वैक्सीन अपनी तैयारी और आजमाइश के पहले मरहले में थी।
कोरोना वायरस की मूजी वबा ने दुनिया भर में मुसलसल अपने खून ख्वार पंजे गाड़ रखे हैं, जिसके ना सिर्फ मरीजों में बल्कि इससे अमवात में भी हर रोज़ इजाफा हो रहा है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कोरोना वायरस की मूजी वबा ने दुनिया भर में मुसलसल अपने खून ख्वार पंजे गाड़ रखे हैं, जिसके ना सिर्फ मरीजों में बल्कि इससे अमवात में भी हर रोज़ इजाफा हो रहा है। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद एक करोड़ छियासठ लाख सैंतालीस हज़ार तक जा पहुँची है, जबकि इस मूजी वायरस से हलाकतें छः लाख सत्तावन हज़ार हो गई हैं। अमरीका ताहाल कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासरा मुल्क है, जहाँ ना सिर्फ कोरोना मरीज बल्कि इससे हलाकतें भी अब तक दुनिया के तमाम ममालिक में सबसे ज़्यादा हैं। अमरीका में कोरोना वायरस से अब तक एक लाख पचास हज़ार पाँच सौ अफराद मौत के मुंह में पहुंच चुके हैं, जबकि इससे बीमार होने वालों की तादाद चवालीस लाख तैंतीस हजार चार सौ दस हो चुकी है। कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद के हवाले से ममालिक की फहरिस्त में ब्राजील दूसरे नंबर पर है, जहां ये वायरस सत्तासी हजार सात सौ सैंतीस जिंदगियां निगल चुका है, जबकि कोरोना मरीजों की तादाद चौबीस लाख छियालीस हजार तीन सौ सत्तानवे तक जा पहुंची है। भारत कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद में तेजी से इजाफे के साथ इस फहरिस्त में तीसरे नंबर पर पहुंच गया है, जहां कोरोना से तैंतीस हजार चार सौ अड़तालीस हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इससे मुतासरा मरीजों की तादाद चौदह लाख बयासी हजार छह सौ हो गई है। कोरोना वायरस से रूस में कुल अमवात तेरह हजार तीन सौ पचास हो गई, जबकि इसके मरीजों की तादाद आठ लाख सोलह हजार एक सौ बीस हो चुकी है। साउथ अफ्रीका में कोरोना वायरस की वबा से मजमूई अमवात सात हजार सौ हो चुकी हैं, जहां इस वायरस के अब तक कुल केसेस की तादाद चार लाख बावन हजार पाँच सौ उनतीस रिपोर्ट की गई है। सऊदी अरब में कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात दो हजार सात सौ साठ रिपोर्ट हुई हैं, जबकि ममलिकत में इसके मरीजों की तादाद दो लाख उनहत्तर हजार तक जा पहुंची है। चीन में गुज़िश्ता तीन माह के दौरान रोजाना की बुनियाद पर रिपोर्ट होने वाले कोरोना केसेस में गुज़िश्ता रोज़ रिकॉर्ड इजाफा देखा गया। चौबीस घंटे में वबा के सबसे ज़्यादा केसेस रजिस्टर हुए। TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फ़िलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.